नमस्कार, आप देख रहे हैं next9newsnation। मैं हूं आपके साथ नेहा। बिहार में अचानक जहरीली शराब से मौत के बाद कई मामले सामने आने के बाद सरकार पर शराबबंदी की समीक्षा के लिए दबाव बढ़ा है। मुख्यमंत्री नितीश कुमार जल्द ही अफसरों के साथ इस मसले पर बैठक करने वाले हैं। बहुत से लोग चाहते हैं कि शराबबंदी का फैसला खत्म कर देना चाहिए। सवाल यह है कि क्या सरकार ऐसा करेगी? शराबबंदी से जुड़े प्रावधान में एक बड़ी छूट पिछले दिनों सरकार ने दी थी। सवाल यह है कि क्या सरकार इसका दायरा बढ़ाएगी? इस सवाल के जवाब आपको मुख्यमंत्री के साथ ही भाजपा और जेडीयू के तमाम नेताओं के बयानों में मिल जाएगा। मुख्यमंत्री नितीश कुमार खुद ही कई मौकों पर साफ कह चुके हैं कि कुछ लोग शराबबंदी के फैसले से खुश नहीं हैं। वे सरकार को अस्थिर करने की कोशिश भी इसलिए ही करते रहते हैं। बावजूद इसके उन्होंने हर बार यह साफ किया है कि इस फैसले को बदलने की कोई संभावना नहीं है। बिहार विधानसभा के स्पीकर और भाजपा नेता विजय सिन्हा ने भी शनिवार को शराबबंदी को जरूरी बताया। इसके लिए शासन प्रशासन में बैठे लोगों की जिम्मेदारी तय करने के साथ ही विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में बैठे लोगों से ईमानदार पहल की जरूरत जताई। उन्होंने शराबबंदी को आगे बढ़ाने के लिए सामाजिक जागरूकता अभियान की थी वकालत की। भाजपा सांसद और पूर्व मुख्यमंत्री सुशील मोदी ने शराब पीकर मरने वाले लोगों के स्वजनों को चार लाख रुपए मुआवजा देने की मांग की है। साथ ही शराब धंधेबाजों को फांसी की सजा देने की मांग की है। भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष राजीव रंजन ने कहा कि विपक्ष जानबूझकर शराबबंदी को फेल करने की साजिश रच रहा है। विपक्षी पार्टियों के लोग ही शराब का धंधा करते हैं। ऐसी और खबरों के लिए बने रहिए next9newsnation के साथ। धन्यवाद।